दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा, यदि आप इसके सिर्फ एक चम्मच को दूध में या पानी में मिलाकर पी लेते हैं तो दोस्तों आपके शरीर की नसों की ब्लॉकेज दूर हो जाएगी। हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, कंधे, कमर, हाथ और घुटने का दर्द दूर हो जाएगा। खराब से खराब कोलेस्ट्रोल को दूर करेगा, अच्छे कोलेस्ट्रोल की मात्रा को बढ़ाएगा, आपको डाइबिटीज होने से बचाएगा। दोस्तों दिल की बीमारियों का इलाज करेगा। और जिस इंसान को नसों में कमजोरी है, नसों में सूजन या दर्द है या चक्कर आता है या फिर शरीर में कहीं भी ब्लॉकेज की समस्या है, तो उनके लिए भी ये एक चमत्कारी औषधि है। और दोस्तों यदि आपको इनमें से कोई भी समस्या है तब आप इस नुस्खे के एक चम्मच का सेवन हर रोज दूध या पानी के साथ कीजिए और आपको इसके चमत्कारी नतीजे दिखाई देंगे। दोस्तों आपका शरीर निरोगी बनना शुरू हो जाएगा। दोस्तों क्योंकि इस नुस्खे के अंदर हमने ऐसी ऐसी सामग्री का प्रयोग किया है जो आपके शरीर के लिए एक चमत्कारी दवा है और आपको शरीर के 200 रोगों से बचा कर रखेगी, यानी 200 रोगों का ये एक इलाज है, कारगर इलाज है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने ये नुस्खा बनाना कैसे है। दोस्तों आपने इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहली सामग्री चाहिए वह चाहिए दोस्तों अलसी। और अलसी के लेने हैं आपने 5 बड़े चम्मच, 5 टेबलस्पून अलसी के बीज। दोस्तों अलसी ओमेगा 3 फैटी एसिड से भरपूर होती हैं। दिल के मरीजों के लिए तो अलसी एक वरदान है। चाहे आपको अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना हो या पाचन को मजबूत करना हो, मोटापे से छुटकारा पाना हो, दोस्तों आप सब के लिए अलसी एक वरदान की तरह काम करती है, क्योंकि ये डाइबिटीज को दूर करेगी, हर तरह के दर्द से आपको निजात दिलाएगी। तो दोस्तों अलसी के लेने हैं आपने 5 चम्मच और अलसी के 5 चम्मच लेकर आपने इनको हल्का हल्का सा सेक लेना है ताकि इनकी नमी बाहर निकल जाए। और ये मैंने सेक लिया और ये मेरे अलसी रेडी हो गई। अब जो दोस्तों इसमें दूसरी सामग्री आपने मिलानी है वो मिलानी है सौंठ। सौंठ का मिलाना है आपने आधा छोटा चम्मच, आधा चाय वाला चम्मच। ये होता है दोस्तों सौंठ पाउडर, आपने इसका प्रयोग करना है। दोस्तों सौंठ नसों की ब्लॉकेज को खोलने के लिए बहुत अधिक चमत्कारी है। आपके चेहरे पर नया ग्लो लाती है, खून को साफ करती है और सभी प्रकार के दर्द से छुटकारा दिलाने में भी बहुत कारगर है। हड्डियों की कमजोरी का इलाज करती है। आपने ये इसके अंदर मिला दिया। आप पहले अलसी का पाउडर बना लीजिए, ग्राइंड करके उस पाउडर में आपने सौंठ के पाउडर को मिला देना है। अब जो तीसरी चीज़ इसके लिए चाहिए वो चाहिए दोस्तों मसालों की रानी का, यानी दालचीनी का। दालचीनी का भी आपने लेना है आधा छोटा चम्मच, आधा टीस्पून। दोस्तों दालचीनी किसी भी नुस्खे के साथ यदि मिल जाती है तो उस नुस्खे की पावर को सौ गुना अधिक बढ़ा देती है। ये मैं आपको बहुत सारी वीडियो में बता चुका हूँ। दोस्तों दालचीनी आपके शरीर को निरोगी रखने का काम करती है, इम्यून पावर को बढ़ाती है, मोटापे से छुटकारा दिलाती है, हाई बीपी जैसी बीमारियों को दूर करती है, नसों की ब्लॉकेज को दूर करती है, सूजन की समस्या का कारगर इलाज है। तो दोस्तों आपने इसके आधे चम्मच का पाउडर इसके अंदर डाल देना है, आधा छोटा चम्मच पाउडर। अब जो चौथी इसके लिए सामग्री आपको चाहिए वह चाहिए दोस्तों एंटीसेप्टिक औषधि। आपने प्रयोग करना है हल्दी का। हल्दी का भी आपने छोटा आधा चम्मच पाउडर लेना है और ये इसमें डाल देना है। दोस्तों हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, दर्द को दूर करती है, खून को पतला करती है, चेहरे पर नया ग्लो लाती है, शरीर की कमजोरी को मिटाती है, डाइबिटीज रोगियों के लिए बहुत अधिक कारगर है। तो दोस्तों आपने इन चारों को इसमें मिलाना है और हल्दी का प्रॉपर प्रयोग करने के लिए आपने इसमें मिलानी है दो काली मिर्च भी। वो ऑप्शनल है, आप मिलाएं या ना मिलाएं, पर यदि आप मिलाएंगे तो आपको बहुत अधिक फायदा होगा। सिर्फ दो काली मिर्च का आपने प्रयोग करना है और उनको भी इसके अंदर डाल देना है कूट कर। अब दोस्तों ये हो गया आपका मिश्रण रेडी, ये हो गया आपका पाउडर रेडी। आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये है वो आपका नुस्खा जो आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाएगा, ब्लॉकेज को हटाएगा, हड्डियों की कमजोरी और दर्द का इलाज करेगा, कोलेस्ट्रोल को सही करेगा, डाइबिटीज़ होने से बचाएगा और यदि आपको पहले से है तो उसको कंट्रोल रखने में आपकी मदद करेगा, उसके कॉम्प्लिकेशन से भी बचाएगा, जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द का इलाज करेगा। अब जानते हैं इसके सेवन की विधि। हमने इसमें काली मिर्च का प्रयोग इसलिए किया है ताकि जो हमने इस नुस्खे के अंदर हल्दी मिलाई उसका आपको प्रॉपर फायदा मिले। अब दोस्तों आपने इसके एक चम्मच का सेवन हर रोज रात को सोते समय करना है। या तो आप दूध में इसको मिलाकर सेवन कीजिए, हल्के गुनगुने दूध में, या आप एक गिलास पानी में इसको मिलाकर सेवन कीजिए। यानी आप किसी भी तरीके से इस नुस्खे का सेवन कर सकते हैं। दूध में यदि आप इसको मिलाएं तो अपने स्वाद के लिए मिश्री मिला सकते हैं और यदि पानी में मिलाएं तो आप ऐसे ही सेवन कर सकते हैं। आप एक चम्मच खाकर ऊपर से आप पानी पी लीजिए, या आप इस नुस्खे के साथ भी मिश्री का प्रयोग भी कर सकते हैं अपने स्वाद के लिए। लेकिन यदि आपको डाइबिटीज़ है तब आपने मिश्री का प्रयोग नहीं करना है। तो दोस्तों, आपने इस नुस्खे के एक चम्मच का सेवन रात को सोते समय करना है दूध या पानी के साथ। दोस्तों, ये नुस्खा आपकी नसों से खींच खींच कर बीमारियों को बाहर निकाल देगा। कब्ज जैसी बीमारी का एक दिन में ही इलाज कर देगा। पेट की गैस को नसों से खींचकर बाहर निकाल देगा। नसों की ब्लॉकेज को दूर कर देगा और आपके पूरे शरीर को निरोगी बना देगा। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही बनाइए और इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।